अच्छा सर, आप बता रहे हो कि अगले साल डिसिप्लिन में रहने का साल है, लोगों को ड्रिंक, स्मोक, नॉनवेज से दूर रहना चाहिए, बट कई लोगों की एडिक्शंस भी हैं, तो एडिक्शन छुड़ाने का भी कुछ उपाय लाए हो आप?
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे मालिक, मेरे प्रभु, मेरे देवता, मेरे आका, इतना।
<laughs> सर हमें बड़ा अजीब हो जाता है कि हम क्या ऐसे आका वाका हो गए।
देवता आका इनको बोलने की आदत है ना, जब जब इन्होंने तंत्र की सिद्धि करी थी ना, तो ये आका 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 याद आ गया आपको आका। तो ये जो आका इनको बोलने की बड़ी मेरे आका, तो वहां से आदत पड़ी है।
ये स्टाइल बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया।
अनोखी स्टाइल है, अनोखी। आप
अब जैसे अगला साल शनि का है, अब शनि जो है, शनिदेव, वो कहते हैं भैया सुच्चे हो जाओ, अच्छे कर्म करो। अब क्या है, ये नई पीढ़ी के लिए भी बहुत बढ़िया रहेगा। अब कई माएँ हैं बेचारी, पेरेंट्स हैं, वो नहीं छुड़वा पा रहे, नशा मुक्ति क्या सब करके देख लिया, कस्में चढ़ा लिए, नहीं मानते बच्चे आजकल। अब अब मैं एक एग्जांपल सुनिएगा ध्यान से।
चली से रख लेते हैं।
एक हमारे स्कूल टाइम में हमारा फ्रेंड था, तो उसकी मम्मी ने कहा कि बेटा तेरे को मेरी कसम है अगर सिगरेट पे मुंह लगाया, तो उसने क्या किया, सिगरेट यहाँ फंसाता था चूची उंगली में और यूं पीता था वो,
कौन सी उंगली में?
ये चूची उंगली, लिटिल फिंगर, लिटिल फिंगर,
अच्छा,
सर इसे हम छोटी उंगली कहते हैं, आप क्या कहते हो?
चूची। उसका दिमाग देखो कहाँ तक चला गया,
ऐसे दूर दूर से ले रही है।
दूर से ही मतलब आनंद आ रहा पूरा पूरा। अब तो अब देखिए क्या करना है, घर में बैठे बैठाए माताओं बहनों ने क्या करना है, एक मोमबत्ती लेनी है, ठीक है जी, सफ़ेद रंग की, और एक पेपर पे जैसे, अ, बच्चे का नाम लिखना है, कोई भी नाम लिख दो, और नाम आप लोगों का नहीं लूँगा <laughs> तो नाम लिख लेना राहुल, राहुल, राहुल करके नाम लिखना है।
राहुल फॉर एग्जांपल। हाँ,
और इसकी जो सिगरेट या शराब या बड़े-बड़े नशे हो गए हैं आजकल तो, कोकीन, चिट्टा, इंजेक्शन जो चलते हैं, वीड, सुल्फा, गांजा, स्मैक, कितने कितने नशे चल रहे हैं, वो लिख के और मनी मन में कहना है, राहुल जो सिगरेट पी रहा है या शराब पी रहा है, कुछ भी कर रहा है, उच्चाटन 108 बारी उस बच्चे का नाम लेके, फिर सिगरेट या शराब, फिर उच्चाटन 108 बारी डेली।
ड्रग्स, कोकीन, चिट्टा, हाँ। वीड, वीड। अब हमारे फॉरेन के क्लाइंट्स, हाँ।
मैं कहता हूँ पर्चे पे लिख के और ये उच्चाटन कर, कर पूरे दिल से मांग लीजिए, एक हफ्ते में देख लीजिएगा उसकी कम हो जाएगी, और वो पर्चा वो जला देना
उसी मोमबत्ती से, हाँ, उसी मोमबत्ती से
ए, उसके जब वो अच्छा तुरंत ही जैसे बोल रहे।
तुरंत ही।
आपने एक चिट पे जैसे राहुल लिखा और नीचे ड्रिंक लिख दिया, ड्रिंक उसकी छुड़ानी है या सिगरेट छुड़ानी है, तो आपने यूं लिख दिया, फिर उच्चाटन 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 108 बार बोलकर फिर उसके बाद वही आपने जला दिया उसी वक्त ही मोमबत्ती के आगे। और जो एशेज होंगी वो या तो यूनिवर्स में ब्लो कर दो या फिर आप डस्टबिन में डाल दो,
बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा,
हाँ, बाहर जाके ब्लो कर दो, कहीं पर भी, घर के बाहर।
और और इसके अलावा सॉक्स जो होती है गंदी वाली,
ये सॉक्स का उपाय तो इतना ज़बरदस्त है ना कि मतलब बाहर फॉरेन कंट्री में जैसे कई लोग नहीं उपाय कर पाते हैं या बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, तो ये तो बहुत लोगों की इन्होंने ड्रग्स छुड़वाई है इस वाले उपाय से, तो बहुत।
बिल्कुल बिल्कुल।
सड़ी हुई सॉक्स से।
अभी मेरे पास, अभी मेरे पास एक केस भी आया था मेरे मालिक, वो जो बच्चा था, बच्चा क्या था, अच्छा खासा आदमी, शादी हो गई थी और वो फॉरेन छोड़ के इंडिया में पड़ा हुआ था, पैसे की कोई कमी नहीं, इंतहा पैसा।
हाँ सड़ी, हाँ।
यहाँ आके नशों में पड़ गया, पहले वहाँ था छूट गई, फिर यहाँ आया, यहाँ नशों में पड़ गया, फिर पंजाब में वो ड्रग्स बेचने लग गया नशों का खर्चा निकालने के लिए। अब जेल में पड़ा हुआ है तो उसका काम चल करवा रहे हैं हम, कल परसों ही बात हुई है, तो उसकी वाइफ यहाँ है, उसका काम अभी हमने शुरू किया है, तो वो अब उसको जेल से निकलवाएंगे और उसको मैंने उपाय करवाने शुरू कर दिए हैं वाइफ को। तो देखिए ना नशों में क्या, और मैंने फ़ोटो देखी, ओ हो हो प्रभु मैं क्या बोलूं, वो लड़का इतना स्मार्ट, गोरा चिट्टा, इतना अंग्रेज लग रहा वो लड़का, और नशे कर कर के जब दूसरी फोटो भेजी, ओए होए होए, यहाँ चोट, यहाँ चोट, यहाँ चोट, मरा हुआ एकदम काला हो गया। मतलब मेरा दिल, मैंने कहा क्या प्रभु क्या हो रहा है ये बेचारों के साथ। तो क्या करना है आप लोगों ने, सॉक्स जो आपकी पहनी हुई सॉक्स होती है उसको भी आपने जला देना है, क्योंकि अगर जैसे आपके ऊपर कोई नज़र दोष हो, तंत्र मंत्र हो, अला बला कीलक चौकी भूत प्रेत जिन जिन नज़र टोटका कुछ भी हो, उसमें भी आप जला सकते हो। या आपको नशे की आदत हो, आपके बच्चे को हो, पति को, बेटे को, <coughs> किसी को भी, तो उसकी जुराब लीजिए और उसे जला दीजिए।
लेकिन पहनी हुई जुराब होनी चाहिए, उसमें उसकी स्मेल होनी चाहिए।
पहनी हुई
अब आप पूछेंगे राइट की या लेफ्ट की, तो कोई भी हो जाए, और शनिवार वाले दिन उसको जला दीजिए, जलाकर उसको जो है ना डस्टबिन में डाल दीजिए।
चाहे दोनों जला दो।
एक जलाओ एक, और एक को आप वैसी कूड़े में फेंक दो, एक जुराब को जला दो।
हम इसका लॉजिकल रीजन क्या है इसका?
इससे क्या कहते हैं कि क्या होता है, देखो तंत्र मंत्र कीलक चौकी भूत प्रेत जिन जान, ऐसे बड़े सारे उपाय होते हैं। जैसे क्या कहते हैं बिल्ली रास्ता काट गई उसमें से नहीं जा रहे हैं लोग, और क्या कहते हैं बड़े सारी चीज़ें हैं। जैसे आप नीच आ जाती है तो आप वो करते हो, तब काम पे नहीं शुरू करते, तो ऐसे ना ये बड़े टोटके बने हुए हैं बड़े पुराने, और जिससे बड़ी जल्दी असर आता है।
अच्छा।
तो जैसे नमक से भी हम नज़र उतार देते हैं,
मैम
जैसे
रुई की बत्ती से नज़र उतार लेते हैं।
तो ये ऑरा क्लेंजिंग में ही आ जाता है, ऑरा क्लेंजिंग में ही आ
जैसे
हाँ, ऑरा क्लींजिंग समझ लीजिए।
जाता है।
देखिए, जब हम तंत्र करते हैं तो दूसरे के कपड़ा काट के तंत्र होता है।
हाँ, अब आपके बार बार कपड़े जो ना फट जाते हैं, कई लोगों के अंडरवियर बनियानों में छेद हो जाते हैं, अब आप देख लेना, वो कहते हैं हम तो कुछ कुछ हुआ ही नहीं, बैठे बैठे यूं तंत्र मंत्र कर देते हैं। आप फोटो दे दीजिए, किसी को भी तंत्र मंत्र हो जाएगा। लोग फोटो से भी तंत्र मंत्र करा देते हैं। आप यहाँ पर बैठे हुए आपकी बनियान और अंडरवेयर में छेद हो जाएगा।
अच्छा।
ऐसे मतलब इतने तंत्र मंत्र के लोग बैठे हैं।
मतलब आपको दिखेंगे वो, आपको बताएंगे आपके घर वाले ये छेद कैसे होने लगे,
तो ये साइन है कि आप पे हो रहा है।
ये साइन है, साइन है,
ये साइन होता है, ये
ओके।
ये साइन है।
ये नेगेटिव एनर्जी का साइन है। कभी आप कभी पूछना, कभी मेरे अंडरवियर या बनियान में कभी छेद हुए हैं, अपने घर वालों से पूछना कभी, तो वो बताएंगे आपको।
सर छेद तो अक्सर हो ही जाते हैं।
वो बहुत साल पहनने वाले अलग होते हैं।
बहुत साल वाला नहीं,
वो जब होता है जब दस दस साल तक एक ही चल रहा है माल।
और जो लोग अपने अंडरवेयर बनियान ना रेगुलरली चेंज नहीं करते ना, मतलब उनके शुक्र खराब होते हैं।
हाँ।
मतलब उसी को ही पुराने से पुराने को घसीटे जाएंगे, खरीदेंगे नहीं नया, तो उनके शुक्र खराब होते हैं।
हाँ।
शुक्र खराब होते हैं पुराने, हर हर थोड़े थोड़े टाइम बाद इन चीज़ों को चेंज करना चाहिए,
ठीक है, ये भी शुक्र के खराब होने की निशानी है। चेंज करते रहना, रेगुलरली चेंज करना चाहिए।
अच्छा सर, अ, ज-, जैसे आपने बताया, तो ये अंडर गारमेंट्स में ही कब छेद होते हैं या टी शर्ट वी शर्ट किसी में भी
बिल्कुल ज़रूरी होता।
टी शर्ट वगैरह में भी हो
मिल जाता है?
टी शर्ट में भी हो जाएंगे, वै-, वैसे अंडर गारमेंट्स में ज़्यादा होते हैं।
जाती है, अंडर गारमेंट्स में ज़्यादा
इस, इस चीज़ को हमने बहुत, अब आपको अजीब सी लग रही होगी अगर आपके साथ नहीं हो रहा, कितने लोग इस समय प्रोग्राम देख रहे होंगे, वो मेरी बात से ज़रूर वाकिफियत रखेंगे कि हाँ यार ये तो होता है।
कह रहे हैं अभी भी छेद है।
अच्छा सर, आपने बीच में एक बात कही थी कि वो बंदा जेल में चला गया तो हमने उसको निकालने के लिए उसका योग लगाया, कुछ उपाय लगाया मतलब।
वो सारे तंत्र मंत्र यही करते हैं, मैं नहीं किसी का ऐसे करती काम। दिवाली आई थी, दिवाली पे आना था आपके पास दोबारा से, तो फिर क्या करा, लोग आ जाते हैं ऐसे, तो कहते हैं वो इनको जरा सा हल्का सा बोलेंगे गुरुजी आप प्लीज़ मेरा तंत्र मंत्र तो उतार दो, उतार दो, तो ये उतारने लग जाते हैं। मैं किसी का तंत्र मंत्र नहीं उतारती जो है ना,
जी बात तो मैं
अच्छा।
क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कि ये सब चीज़ें करने के लिए भी अपने अंदर भी वो होना चाहिए।
आपको देखिए, मैं पहले तो ये आप लोगों को, मेरे मालिक मेरे प्रभु, मैं ये बोलूँगा कि मैं अवश्य ही इन बातों को बिल्कुल भी उजागर नहीं करूँगा इस मंच के माध्यम से, क्योंकि जो असली जो तंत्र मंत्र जानता होगा ना, वो कभी भी मंच पे कुछ नहीं बोलेगा। वो आप लगा लीजिए, वो 101 नहीं 1001% झूठा है जो यहाँ बैठ के तंत्र मंत्र के तरीके और उसके बारे में अगर बात कर रहा है, वो लायक ही नहीं है इस चीज़ के। उसे आने वाले समय में पता चलेगा वो क्या गलती कर रहा है, क्योंकि हमारे गुरु ने बिल्कुल मना किया था इन चीज़ों को कभी भी। ये जो आत्माएं हैं, ये जो शक्तियां हैं, इन चीज़ों को आप मजाक में नहीं ले सकते। पहली बात,
पर, पर सर ये इतना सेक्रेड क्यों रखा जा रहा है? क्यों, क्योंकि जैसे अगर चलो पर्सनली किसी को अब मंत्र पता है तो अपने आप को भी ठीक कर सकता है वो।
आप, आप अगर ये सीक्रेट क्या होता है, आप कभी भी कपड़े दुनिया के सामने नहीं खोलोगे।
हम्म।
आप, आपको मैं बोलूं चलिए बाहर, आप पूरे कपड़े खोल दीजिए बाहर पार्क में खड़े होके, आप कहेंगे मैं मर जाऊंगा तब भी ये काम नहीं करूंगा। तो ये कई बंधन होते हैं, ये कोई आप ये लोग लोगों की बनाई हुई बातें नहीं है, ये बंधन होते हैं। इन शक्तियों के बारे में आप ज़्यादा बात नहीं कर सकते क्योंकि ये अपमान महसूस करती हैं अपना। फिर जब घर पे वो अटैक करेंगी ना आपके परिवार पे कि इतना मजाक क्यों उड़ा रहे हो हमारा, मना कर दिया।
क्योंकि ये जो है ना, ये एक्चुअली क्या है कि अगर हम बैठे हुए ना इस वक्त भी हमारे आसपास में कुछ शक्तियाँ होती हैं जो हमें नज़र नहीं आती हैं। अब आप जैसे क्या कहते हैं कि यहाँ पर चले जाओ, ये जो एम्स है, हॉस्पिटल है, आप रात को कई बार भी निकलोगे, जिनके पास जिनको ऐसी नॉलेज होगी ना तो वो आपको उनको दिख जाएंगी, कोई कोई लेटा पड़ा है, कोई कैसे पड़ा हुआ है, कोई कैसे पड़ा हुआ है, क्योंकि वो रोड एक्सीडेंट्स में मरे हुए हैं। ठीक है, शनि अगर आपके लगन में होगा, ठीक है, उसका चाचा झटके से मर जाता है। शनि लगन वाला अगर किसी के लगन में होगा तो चाचा झटके से मर जाएगा, और वो चाचा जो है ना उसके घर के पास पास में भटकता रहेगा, और उसकी आत्मा जो है कितने सालों के बाद ऊपर पहुंचती है, ऐसे भी होता है। समझ में आई ये
बिल्कुल।
तो चाचा का क्या कसूर है भाई उसके भतीजे के शनि लगे?
सारी चीजें? तो चाचा उसका नहीं, वो एक्चुअली क्या है ना, मतलब वो ये उसके ग्रह है, वो उसका प्लैनेट्स हैं, उसके पेंडिंग कर्मा है, जो वो ऐसे ग्रह लेके पैदा हुआ है,
वो उसके प्लेनेट्स है, प्लेनेट्स है।
अच्छा।
तो वो अपने चाचा को लेने के लिए आया बंदा। तो चाचा की उसकी मृत्यु के योग बन जाते हैं अगर कोई शनि लगन वाला बंदा पैदा हो जाए।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
शनि लगन में देख लोगे या तो इंसान टॉप पे होगा या बॉटम में होगा, वो बीच का रास्ता ही नहीं होगा, या तो करोड़पति बंदा होगा या फिर वो बेचारा भीख ही मांग रहा होगा।
बिल्कुल
कोई हरामी चाचा हुआ तो उसे ही मार देगा भतीजे को पैदा होने से।
तो आपने देखा नहीं था हिरण्यकश्यप जो है वो इस प्रकार से जो है वो कैसे कैसे योग में, योगों में ये जो पुरानी जो स्टोरीज होती हैं वो हमें कुछ ना कुछ तो गाइड करती है ना।
बॉलीवुड में।
तो किशन जी का जो था रोहिणी नक्षत्र था, तो इसमें क्या कहते हैं कि क्या हुआ कि अब उनको क्या हुआ कि पहले माँ बाप अलग हो गए उनके, फिर उसके बाद जिससे प्यार किया राधा भी नहीं मिली, है ना, तो उसके बाद उनको श्राप भी मिला, फिर उसके बाद उन्होंने मतलब ये भी ये नहीं, भगवान हमें यही शिक्षा देते हैं कि उन्होंने किस तरह से भोगा, तो हमें भी अपने कर्म जो है वो भोगने पड़ते हैं, लेकिन उस कर्मों को हम ज़्यादा या कम अपने हिसाब से कर लेते हैं। तो ये चीज़ है कर्मों से।
बिल्कुल कर्मों से, कर्मों से हम क्या कर सकते हैं, अपने पाप और पुण्य को बैलेंस कर सकते हैं। अब जैसे कि हम बताते ही हैं, लाल किताब में ये प्रोसीजर है, उपाय हैं, मैं कहता हूँ अभी भी हैं, और उनके उपाय करने से हम अपने कर्मों को बैलेंस कर सकते हैं, अपने बुरे दिनों को अच्छे कर सकते हैं, और ये सच्चाई है। और हमने खुद उपाय किए हैं। मैं पिछले पॉडकास्ट में भी बोल के गया था कि हमने लाल के, अब आपके पास आने से पहले हम उपाय करके आए हैं।
हम डेली उपाय करते हैं लाल किताब के।
तो सर ये जो उपाय होते हैं वो आप जैसे किसी एक्सपर्ट से पूछने होते हैं या आम लोग भी एक लाल किताब खरीद के?
नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं है।
देखिए नहीं नहीं नहीं, ये यही तो अब यही तो हो रहा है कि लाल किताब में पढ़ पढ़ के लोग यही तो कर रहे हैं कि शनि राहु पहले घर में, राहु दूसरे घर में, राहु तीसरे घर में, ऐसे बताए जा रहे हैं। और कई बार उनके ग्रहफल के उपाय भी करवा देते हैं। अब आप ग्रहफल का उपाय करवाओगे तो फिर क्या कहते हैं कि आपके साथ में दिक्कत आ जाएगी। तो तभी तो एस्ट्रोलॉजर, जो ये लोग नए नए एस्ट्रोलॉजर्स भी बन रहे हैं ना, उनके लिए भी मैं बोलना चाहूँगी कि आपको पहले ये देखना है, सबसे पहले तो ये देखना है कि आप एस्ट्रोलॉजी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, आपका गुरु कैसा है, आपका बुध कैसा है। अगर आपकी कुंडली में बुध केतु का योग है तो आप किसी को जो उपाय बताओगे वो उपाय उसको लगेंगे ही नहीं, ठीक है। फिर उसके अगर आपका बुध अच्छा है, आपका गुरु अच्छा है, आपका चंद्रमा अच्छा है, आपकी, आपको इतने लोगों की नेगेटिविटी को सहन कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, ये भी तो चीज़ है। अगर आप सहन करते हैं तो फिर ये चीज़ है।
मैम तो लोगों को तो एस्ट्रोलॉजर की भी कुंडली देखनी आनी चाहिए।
नहीं नहीं, मैंने पिछले पॉडकास्ट में आपको कहा था, क्या कहा था?
हाँ।
आप गुरु के सामने जाके बैठ जाइए, बस जाके आप जाके बैठ जाइए, आपने कुछ नहीं बताना, गुरु बताएगा आपको, एस्ट्रोलॉजर बताएगा।
हम्म।
सही बात।
और इतने अब तो हमारे पास क्या, हमारे बच्चे भी बोल देते हैं ना, वैसे जनरली जैसे आप लोग बात करते हैं तो हम बोल ही देते हैं, हाँ जी मैडम क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो वो कहते हैं गुरु जी तो बोलते हैं, वो खुद बताएंगे सब कुछ।
हम्म।
मतलब कितने अवेयर हो रहे हैं लोग। अब एक बात मुझे बताइए, जिस गुरु को पूरी ज्ञान है, नॉलेज है, वो आपकी पत्रिका खोलते ही नहीं आपको बता देगा आपको क्या दिक्कत है, क्यों फोन किया है, आपका प्रेजेंट क्या है, पास्ट क्या है, फ्यूचर क्या है, आप कैसे व्यक्तित्व के हैं, वो बता नहीं देगा आपको अगर उसे नॉलेज है।
सही बात है।
तो मैं सबको ये कहना चाहूँगा, जब भी आप किसी एस्ट्रोलॉजर या गुरु के पास जाएं, आप चुपचाप बैठिए, बोलने दीजिए उनको, आपको पता चलेगा। और एक और बात, वास्तुशास्त्री जो है, अगर आप जिससे वास्तु करवा रहे हैं, आप उसे अपनी प्रॉब्लम बताइए। अच्छे वास्तुशास्त्री की बात बता रहा हूं मैं आपको, आप उसे अपनी प्रॉब्लम बताइए और वो आपको बताएगा इस जगह पे ये पड़ा है या उस जगह पे वो पड़ा है, कहानी नहीं।
हम्म।
मैं लोगों को ये कहना चाहूँगा, आप बताइए कि मुझे ये दिक्कत आ रही है जी, मेरे यहाँ पे स्किन में दिक्कत आ गई है। अच्छा वास्तुशास्त्री अपने क्लाइंट को वहीं बैठे बैठे बता देगा आपके घर में ये चीज गलत है।
साउथ, आपके घर में साउथ साउथ ईस्ट में ये पड़ा हुआ है, पाइप पड़ी हुई है। अब क्या कहते हैं कि देखिए, अगर आपके, अगर आपको पैसों की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको पैसों की प्रॉब्लम जो आ रही है ना कि आपने नॉर्थ में लाल रंग करवा रखा होगा, जिसकी नौकरी छूटी है उसने नॉर्थ में जाकर लाल रंग का सोफा रखा, इसलिए नौकरी छूटी उसकी। अब आज सुबह मेरी किसी से बात हुई, दुबई से वो थी, वो कहती है, क्या कहती है कि जैसे ना मेरी, मेरे को, मैंने अभी किसी से कंसल्टेशन ली, उन्होंने कहा कि आपके घर में वास्तु दोष है इसलिए आपकी नौकरी छूट गई। वही घर वही सब कुछ सत्रह साल से वो नौकरी कर रही है, एकदम से वास्तु दोष कैसे जाग गया?
वास्तु खराब हो गई उसकी।
तो पहले भी तो वो कमा रही थी, पहले भी तो नॉर्थ ईस्ट में किचन थी, पहले भी तो वो था। अगर आपकी कुंडली प्रॉमिस करती है, अगर आपकी कुंडली में है कि आपको कैंसर होगा, तो ही वास्तु आपके ऊपर वो असर आएगा। और जब जब आपकी कुंडली की दशा महादशा चेंज होगी, तब तब आपका वास्तु दे, वास्तु जागृत होगा, ठीक है। जैसे कि अगर आपकी सपोज कीजिए आपको बृहस्पति की महादशा लगी हुई है, अब आपको बृहस्पति की महादशा लगी हुई है, आपके घर का नॉर्थ एक्टिव है, अब बृहस्पति के अंदर आपको अंतर्दशा किसकी लग गई, मंगल की, तो इसका मतलब आपका साउथ भी एक्टिव हो गया। अब इन दोनों जगहों को खुद ही ठीक कर लो ना, वहां से उन दोनों जगहों को क्लटर फ्री कर लो, ठीक है।
बिल्कुल।
साउथ से नीला हटा दो और क्या कहते हैं कि जो है नीला रंग हटा दो, क्योंकि वो उसके कलर के जोन नहीं है। और बाकी वहां पर देखो क्या क्या एक्टिविटी आप कर रहे हो।
आपके पास अगर जन्म पत्री है अपनी, या आपके पास date of birth, time, place of birth है, हमने हजारों लोगों को बता दिया आपकी पत्रिका में कैंसर का योग है और इस समय महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा देख के, सूक्ष्म दशा देख के ये बता दिया इस टाइम पे होगा। ऐसे हजारों केस हैं और मैं आपके चैनल पे लाऊंगा उन लोगों को, उन लोगों को आपके चैनल पे लाऊंगा और वो बताएंगे आपको कि गुरुजी ने और गुरु माँ ने हमें बता दिया था इस समय कैंसर होगा। उस समय वो हमारा मजाक उठा उड़ाया उन्होंने कि ऐसा मेरे तो कोई, मैं चेकअप करवाते रहता हूँ, कुछ है ही नहीं। लेकिन एक साल बाद, दो साल बाद जब हमने टाइम दिया था, वो लोग हमारे पास आए, हमें कैंसर हो गया और तब भी हमने उन्हें कैंसर से बचाया। और मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैंने एक पॉडकास्ट में आपके बोला था कि हल्दी की चने की दाल रख के हमने एक इंसान का लीवर बचा लिया था। उस बात पे कई लोगों ने कहा ये कोई साइंस है, ये मेडिकल है, हॉस्पिटल बंद होने चाहिए, इनको वहां पे बिठाना चाहिए। और मैं ऊपर वाले की दया से झूठ बोलने वाला इंसान नहीं हूँ। आपने भी थोड़ा बहुत तो ये ज्ञात नहीं लिया होगा कि मैं प्रभु जी झूठ इतना नहीं बोलता, है ना, इतना तो आपने जान ही लिया।
बिल्कुल।
तो हमने सच्ची में हल्दी की गांठ रखवा के, हल्दी की चने की दाल रखवा के लीवर रिकवर करवाया है लोगों का। हमने सामान दबवा के, छोटा मोटा सामान, क्या लहसुन की कलियां दबवा के तक लोगों को ठीक करवाया है। हमने मटकी में दूध रखवा के और फ्रिज में जमवा के माता को बचाया है और लाखों करोड़ों रुपए लोगों को कमवाए हैं इन छोटे छोटे उपायों से।
और संजीव जी अभी एक किसी का जो है,
और ये वाला उपाय, अगर आपका चौथा घर खाली है वर्षफल में, मैं बोल के जाना चाहता हूँ आज सबको, अगर आपका चौथा घर खाली है वर्षफल में तो आप एक मटकी में दूध फ्रिज में जमा के देख लीजिए। आप आज आपकी मैं देखूंगा पत्रिका आज, और ये अगर किसी के बनता होगा करवाऊंगा, मुझे एक हफ्ते में बताना क्या आनंद आ रहा है आप।
एक सिरप मात्र दो तीन रुपए के दूध में।
बिल्कुल सही बात है। और कई लोगों के तो पैरों के पैर भी ठीक करवाए हैं, सिर्फ उनके पैर के ऊपर 58 नंबर ग्रीन कलर के स्केच पेन से लिख के।
अच्छा ये हाँ।
ये कैसा उपाय? देखो आपके किसी के भी, अगर जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, आपके पैरों में दर्द हो रहा है, ठीक है, पैरों में दर्द हो रहा है, आप अपने पैरों पर 58 नंबर लिख लीजिए। अब मैं ये नहीं बताऊंगी कि क्यों 58 का क्या कॉम्बिनेशन है, उसको पैरों पे आप लिखिए 58 नंबर, लेकिन पैर लिखना आपने ग्रीन कलर के स्केच पेन से है। जिनकी टांगों में, घुटनों में, सर, ये जो पैरों में, एंकल्स में यहाँ पर दर्द हो जाता है, या जो बूढ़े लोग भी हैं उनको भी आराम आ जाएगा 58 नंबर लिखने से।
मैम ऐसे फिफ्टी एट लिखना है या
हाँ, 58 यहाँ पर जैसे ये, ये देखिए, ये देखिए, ये 5 और यहाँ पर 8, ये 58 और यहाँ पर ग्रीन कलर के,
मतलब
मतलब सामने बंदा खड़े होके लिखेगा।
हाँ किसी से लिखवा लीजिए।
अब अब आप आपके फ़ोन नंबर में 28 या 82 आ जाए, 82 आ जाए, तो आपकी दवाइयों में, हॉस्पिटल में, बीमारियों में पैसा खर्च होगा। अब कई लोग बोलेंगे कि हाँ हो रहा है, कई लोग बोलेंगे ये कोई बात है।
हम्म।
जिनके साथ हो रहा है, फिर अगेन वही बात आती है,
उनके फ़ोन नंबर चेक।
उनकी कुंडली में?
कुंडली में भी योग होना चाहिए, महादशा भी कमजोर होनी चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं दवाइयों में, बीमारियों में उसका पैसा जा रहा होगा।
जाएगा।
नोट कर लेना सारे, आज देख लेना आप, देखिए।
और संजीव जी वो जो टांगों में कमजोरी में भी तो ये वाला,
बिल्कुल बिल्कुल 34 और 43 नंबर जिसके फ़ोन में होगा, उसकी टांगों में आपको कोई ना कोई परेशानी, टांग टूटना, टांग में रॉड डलना, टांगों में दर्द होना, कमजोरी आना, ये भी नोट कर लें सारे।
और कई बार तो पैरालिसिस भी हो जाता है लोगों को।
पैरालिटिक अटैक भी, टांगे रह जाती हैं उनकी।
सिर्फ थ्री फोर या
थ्री फोर और फोर थ्री दोनों का कॉम्बिनेशन, थ्री फोर और फोर थ्री इसका।
अच्छा।
और इसके लिए तो अब हमने क्या कहते हैं कि लोगों को, जो लोग जागरूक होना चाहते हैं उसके लिए जो है ना अब हम पीडीएफ पूरी बनाकर देते हैं, ताकि आप अपने आप खुद चेक कर लो, ठीक है ना, पीडीएफ से चेक कर लो।
पीडीएफ देने लग गए हम।
और बाकी कई लोग हैं जो बड़े इंटरेस्टेड होते हैं कि ये साइंस कैसी है भाई, क्या है, तो हमने अब क्लासेस के लिए भी हम स्टार्ट कर रहे हैं कि क्लासेस उनको देंगे तो समझ में आएगा।
मैम इनके नंबर में आता फोर थ्री।
किनके?
फोर थ्री और थ्री फोर दोनों आना चाहिए।
फोर थ्री और थ्री फोर दोनों में से एक भी आ सकता है।
दोनों आना चाहिए दोनों में से कोई एक आना चाहिए।
थ्री फोर और फोर थ्री,
फोर थ्री हाँ
थ्री
हाँ फोर थ्री
हाँ पैरों में तो मेरे चोट लगती रहती, दर्द तो रहता है हाँ।
लगती रहती है ना।
तो क्या नंबर बदल लूँ क्या?
कहाँ दर्द रहते हैं?
नहीं, आप अपने, अब देखिए, अब आप नंबर तो बदल नहीं सकते।
हाँ
क्या बात पूछी, देखिए क्या हम साक्षी जी ने प्रोग्राम के शुरू में क्या बोला था, क्या बोला था आपके सामने सामने ही देखिए भविष्यवाणी साक्षी जी की।
देखिए संजीव जी यही लोग बोलते हैं।
साक्षी जी ने बोला था ये चार नंबर है राहु, इनके ही क्विक विचार आते हैं, आ गए एकदम एकदम से। इन्होंने क्या बोला, ओहो मेरे भी आता है, आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया।
और मेरी बात क्या थी?
हमारे में आता नहीं ना।
नहीं मेरे में मैंने इसको बता तो दिया था अभी ध्यान दे तो दिया।
और इन्होंने प्रश्न क्या था, अरे बच्चों कैसे, ये बताइए आप पहले तो।
हाँ।
हाँ।
ये क्या है राहु, विचार फटाफट आना। और मैंने क्या कहा था, सेनापति फटाफट बताओ जल्दी एक्शन। देख लिया,
करेक्ट।
सर तुरप का एक है ये हमारे।
ये ये देख लीजिए आप, हमारी प्रेडिक्शन में कोई कमी है तो आप बताइए।
नहीं नहीं सर।
अब आप क्या कीजिए, अभी प्रोग्राम के बाद आपका नंबर सेट कर देंगे हम, आप एक नंबर उस डिजिट का ले लीजिए।
जैसे हम आपको बता देंगे कि ये चार पांच नंबर हैं, इनको रिपीट करवा लो।
आपके लक्की नंबर जैसे आपका लक,
तो मोबाइल नंबर चेंज हो जाता है?
नहीं, अब क्या करना है आपने अपने मोबाइल को तो उसी से, क्योंकि आपने बहुत सारे लोगों को नंबर दे रखा है, अब ये प्रॉब्लम आपको फ्रीक्वेंटली आ रही है, तो आपने क्या करना है कि एक तो 58 वाला बता दिया कि 58 नंबर कर लो, और साथ में उस नंबर को, उस नंबर पे कॉल डिवर्ट कर लो, अपनी कॉल डिवर्ट कर लो उस नंबर पे।
हाँ।
तो जो नया नंबर लोगे ना, अपने डिज़ाइन किया हुआ नंबर लोगे, उस पर कॉल डिवर्ट कर लो,
ये भी सही आइडिया है, किसी को बताना भी नहीं पड़ेगा चेंज हो।
है ना। अब जो नेम हम चेंज करते हैं लोगों के, वो कहते हैं कि मैडम क्या कहते हैं पासपोर्ट भी चेंज कर लूँ, और क्या कहते हैं वो आधार कार्ड भी चेंज कर लूँ।
ऐसा हो सकता है सारे डॉक्यूमेंट्स में है, यहाँ है फलान है, आपने बोल दिया नेम चेंज कर दिया।
हम उसको कहते हैं कि भाई पहले तो अपने Instagram अकाउंट पे चेंज कर ले नाम, नाम को, उसके बाद Facebook पे चेंज कर ले, फिर उसके बाद YouTube का अकाउंट बना के चेंज कर ले, सर्वर का इम्पैक्ट पड़ेगा, वो उसका अपने आप समझ में आ जाएगा, उसको एक डेढ़ महीने में समझ में आ जाएगा मेरे साथ क्या हो रहा है, क्यों हमारे कहने पे अपने सारे डॉक्यूमेंट चेंज कर रहे हो।
हाँ
पहले रिजल्ट देखो।
और लोग तो पता क्या करते हैं, मैंने आजकल देखा है कि लोग पता क्या करते हैं, हर किसी को मिडिल लाइन से ना दे दिया 42 का कंपाउंड, 42 का कंपाउंड ले लो, तो ये ले लो, 6 नंबर पे ले आओ भाई इसको। अरे भाई ये तो देख लो, वो एक नंबर वाला व्यक्ति है, एक नंबर क्या है सूर्य, दे दोगे उसको 6 नंबर, जिंदगी उसकी खत्म हो जाती है।
सही बात है।
ठीक है, वो क्या कहते हैं कि अब ऐसे कॉम्बिनेशंस देखने पड़ते हैं ये सारी चीज़ें।
और भी कोई नंबर है मैम जिससे बच के रहना चाहिए?
भाई सेवन टू टू सेवन को देख लो, सेवन टू टू सेवन आपको यूरिन में एक मेरी रील वायरल हुई थी, 10 मिलियन व्यूज़ पहुंच गए थे उसमें, सेवन टू टू सेवन का दे रखा था। अब वन एट एट वन का देंगे तो उसमें क्या कहते हैं कि स्पाउस की हेल्थ ही खराब रहती है बेचारे की। वन सिक्स और सिक्स वन में भी स्पाउस की हेल्थ खराब रहती है। अब अगर टू वन और वन टू का अगर जिसको बड़े ब्यूटी से बड़ा प्यार है, उसको हम कहते हैं भाई तू वन टू और टू वन का कॉम्बिनेशन ले ले, तेरी ब्यूटी पे इन्हेंस के ऊपर ही आप काम करने लग जाओगे, आपका ऑटोमेटिकली ध्यान आपका चला जाएगा।
अब लोग साक्षी जी कई बोलते हैं कि जैसे हमारे पास सात आठ नंबर हैं, फ़ोन नंबर हैं, बच्चों को दे रखे हैं, दस बारह नंबर है, तो जैसे हम लिखवा देते हैं तो लोग कहते हैं आपके भी तो फ़ोन नंबर में ये नंबर है, आपके भी तो फ़ोन नंबर में ये नंबर है। जो बड़े इंटेलिजेंट होते हैं पकड़ लेते हैं हम एकदम से पकड़ लेते हैं।
नीचे कमेंट कमेंट कमेंट्स मार।
तो उनको ये मैं बोलना चाहूँगा कि जो हमारे नंबर है, जो यूज़ कर रहा होता है उस पर इम्पैक्ट आता है। तो जो हमारे बच्चे कार्यालय में वो यूज़ कर रहे हैं, हम नहीं यूज़ कर रहे।
और वो उनके लिए कंपेटेबल है।
उनको उनको अफेक्ट करेगा वो नंबर।
और ये भी आप कुंडली से ही देखते हो कि किसका किसको नंबर कौन सा ज़्यादा।
किसको कौन सा नंबर है तो हम कहते हैं भाई तू ये वाला नंबर यूज़ कर, तू ये वाला नंबर यूज़ कर, तू ये वाला नंबर यूज़ कर, ये चीज़ें है ना। तो ये जब हम लोगों का डिज़ाइन कर रहे हैं तो अपना भी तो करेंगे ना।